हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे EMS LIMITED के बारे में। सो, आज लिस्टिंग थी और लिस्टिंग काफ़ी बढ़िया हुई है, इसमें तो कोई दोहराई नहीं है। ज़रूर देखिए बाज़ार जिस तरीके से हाल दो, एक दो दिनों के अंदर गिरावट में आया है, ये एक अपने आप में पॉइंट बनता है कि थोड़ी सी लिस्टिंग जिसकी हम एक्सपेक्टेशंस कर रहे थे उससे थोड़ी बहुत नीचे हो जो हुआ। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि इन्वेस्टर्स ने पैसा बनाया, जिन लोगों को भी अलॉटमेंट मिला था सबने निवेशकों ने पैसा जो है वो बेसिकली आज बनाया है। ये बात अपने आप में काफ़ी बढ़िया है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही निकल के आता है कि क्या यहाँ से और ऊपर जाने की संभावना नज़र आती है, तो इसी बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों आज ईएमएस की लिस्टिंग हुई है ऑलमोस्ट 33.7% ऊपर, 33.7% के प्रीमियम पर आज लिस्ट होता हुआ नजर आया ईएमएस और करीबन 282 रुपीज़ के प्राइस बैंड पे, सॉरी 282 रुपीज़ के प्राइस पे बेसिकली स्टॉक की लिस्टिंग हुई है एनएसई के ऊपर। दो सौ ग्यारह रुपये का इसका प्राइस बैंड था और 282 रुपीज़ पे लिस्टिंग होना बिल्कुल भी बुरा नहीं था, इन्वेस्टर्स ने अच्छा पैसा बनाया जो हमने शुरुआत में कहा। वहीं अगर बीएसई की बात करता हूँ तो बीएसई पे दोस्तों 33.7% के आसपास के हाई पे आज लिस्टिंग हुई है। तो ओवरऑल अच्छी बात यही है कि आज लिस्टिंग में आ, ये हुआ कि पैसा बना ज़रूर। जो ग्रे मार्केट थी एक समय पे इसकी 60% ऊपर चल रही थी, 60% ऊपर इसकी ग्रे मार्केट चल रही थी और 60% के प्रीमियम पे लिस्टिंग होने की संभावना नज़र आ रही थी, बट ऐसा नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया उसके कारण आपको पता है बहुत सारे हैं। रीज़न अगर आप मुझसे एक पूछेंगे तो वो है बाज़ार। जिस तरीके से देखिए बाज़ार ने हाल फिलहाल में आपको गिरावट दिखाई है वो अपने आप में एक थोड़ा सा कंसर्निंग पॉइंट था और इसी कारण मुझे लगता है कि ग्रे मार्केट ने ऑलरेडी उसको प्रेडिक्ट कर लिया था और इसीलिए ऑलरेडी ग्रे मार्केट में भी गिरावट आ गई थी। और इसीलिए देखिए 30% ऑलमोस्ट नीचे लिस्टिंग हुई है जो ग्रे मार्केट ने अपना हाई बनाया था ईएमएस की। तो ये तो सिंपल है कि स्टॉक ने ऑलरेडी उतना आपको डिस्काउंट दे के ही लिस्टिंग दिया है, बट अब यहाँ से आगे की रणनीति क्या होगी इसके बारे में दोस्तों ज़्यादा हम चर्चा करेंगे। देखिए ईएमएस की अगर बात करें तो जो अब कंपनी जिस वैल्यूएशंस पे लिस्ट हो रही है या फिर लिस्ट हुई है, हम ये बात तो साफ कह सकते हैं जो इसकी कॉम्पिटिटर है वाटेक वबाग, वो भी ऑलमोस्ट 14-15 के प्राइस टू अर्निंग पे आपको मिल जाता है। तो इसका मतलब यही है कि अगर इस पूरे इंडस्ट्री में देखेंगे तो 14 टू 15 की प्राइस टू अर्निंग पे स्टॉक मेजरली ट्रेड करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इसकी वैल्यूएशन अब थोड़ी सी भी क्या बहुत मतलब थोड़ी सी क्या नीचे है या फिर क्या और पैसा बनने का चांसेस है। देखिए जो वैल्यूएशन पे कंपनी अभी करेंटली ट्रेड कर रही है मेजरली तो यही है कि हाँ कंपनी ने ऑलरेडी उतना आपको लिस्टिंग दे दिया है या फिर उतना उस वैल्यूएशन पे लिस्ट हो चुका है जहाँ पे इस इंडस्ट्री की कंपनीज बेसिकली ट्रेड करती है। अब ये है कि कंपनी कितना अपने आप को ग्रो कर पाती है आने वाले समय के अंदर, वो आई थिंक बहुत मैटर करेगा, बिकॉज वो ही दोस्तों स्टॉक की प्राइस को या तो ऊपर या तो नीचे लेकर जाएगा। अगर कंपनी के नंबर्स अच्छे निकल कर आ जाते हैं तो वो अपने आप में बढ़िया बात है, बट वहीं अगर कंपनी के नंबर्स अच्छे निकल के नहीं आते या फिर कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो वो डेफिनेटली फिर स्टॉक को नीचे भी लेके जा सकता है। देखिए जिस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है कंपनी, जिस सेक्टर से देखिए कंपनी बिलोंग करती है वो क्या है, वो है वाटर और वेस्ट वाटर कलेक्शन का, ठीक है। इस waste water collection, treatment, disposal services जिनको नहीं पता है। सो मेजरली अगर देखा जाए तो इस पूरी इंडस्ट्री के अंदर ज़रूर बहुत सारी जगह है जहाँ पे भी दोस्तों कंपनी काम करती है, जिसमें कंपनी आपको sewage solutions, water supply systems, water and waste treatment plants, electrical transmission distribution, road and allied works, ये सब चीज़ें अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली अभी भी यहाँ पर इस इंडस्ट्री के अंदर ऐसा नहीं कि कोई ग्रोथ की स्पेस नहीं है। कंपनी अलग अलग जाके देखें वहाँ पर अपने काम कर सकती है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। अभी भी अगर आप देखेंगे तो कंपनी के पास जो कंस्ट्रक्शन टीम है, सिविल कंस्ट्रक्शन टीम है, उसके अंदर कंपनी ने अभी तक सिर्फ 57 इंजीनियर्स को ही एम्प्लॉयमेंट दे रखी है, वो भी थर्ड पार्टी कंसल्टेंट्स और इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के द्वारा सपोर्टेड रहता है। लेकिन मेजरली क्या बात बता रहा हूँ मैं कि यहाँ से इस पूरे इंडस्ट्री के अंदर हाँ ग्रोथ की कैपेसिटी है, इसको कोई डिनाई नहीं कर रहा है। यहाँ से कंपनी अपने आप को बढ़ा सकती है, इसमें कोई डिनाई नहीं कर रहा है। लेकिन जो बात निकल के आती है वो है दोस्तों कंपनी के वैल्यूएशंस। अब देखिए पोस्ट प्राइस ट्रेंडिंग कंपनी कितना था, 10.78, यानी जो दो सौ ग्यारह रुपये का था। मतलब अब जहाँ पे हो चुका है ये बारह तेरह के आसपास, प्रीमियम के आसपास, तो अब मानना यही है कि इधर से और ज़्यादा ऊपर जाने की क्षमता इस स्टॉक की या फिर इस पूरी कंपनी की ज़्यादा नहीं है। बढ़ सकता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि बिल्कुल बढ़ेगा ही नहीं, बट ये है कि हाँ जो नंबर्स कंपनी के आ रहे थे उसी तरह के नंबर्स आते रहे, ग्रोथ लगातार देखने को मिलती रहे। जैसे कि कंपनी का अगर आप रेवेन्यू देखेंगे तो पहले तीन सौ तीन सौ करोड़ के आसपास चल रहा था, लेकिन उसके बाद कंपनी ने बहुत बढ़िया जंप दिखाई, 543 करोड़ तक कंपनी का जो रेवेन्यू है वो चला गया। वही जो कंपनी का प्रॉफिट था वो भी ऑलमोस्ट 100 करोड़ का चला गया। तो एक अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वाला बिजनेस है, वहाँ पे कंपनी ने बढ़िया किया है। कंपनी ने ऐसा नहीं है कि अपने मार्जिन पे अभी तक कहीं भी दबाव ज़्यादा देखने को मिला है, ये अपने आप में एक पॉजिटिव बात है। और हाँ, ये एक ऐसी कंपनी है जिसको अगर आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बना के रख सकते हैं फॉर लॉन्गर टर्म, राइट। अगर आपका व्यू है यहाँ से आने वाले 2 से 3 साल, तो मैं कहूँगा ये कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में अगर आपने रख रखा है, ऑलरेडी आपके पास आया है, ऑलरेडी अगर आया है तो बिल्कुल रखने में कोई वो दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि यहाँ से और कोई बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी या फिर इस इंडस्ट्री का आगे ग्रोथ ख़त्म है, नहीं है। मतलब जैसे मैंने बताया कि कंपनी को फोकस अपने एक्सपांशन के ऊपर करना है और मेजरली देखिए यहाँ पर जो कंपनी एक्सपांशन करेगी उसी से आपको ग्रोथ जो है वो स्टॉक के अंदर भी देखने को मिलेगी। और ख़ास बात इस कंपनी को लेकर ये भी है कि कंपनी ने जो बताया है कि इनके पास काफ़ी ऑर्डर्स है पाइपलाइन के अंदर, यहाँ से ग्रोथ की बहुत पोटेंशियल है, कंपनी फास्ट मूविंग फॉरवर्ड है, मतलब इस तरीके का कंपनी का काम है। तो आई थिंक ये अच्छी बात है। बाकी अगर आज आप क्लोजिंग में देखेंगे तो two seventy nine point seven five पे आई है, almost thirty two and half percent ऊपर। तो ये है कि हाँ ज़रूर जहाँ पर ही ओपन हुआ था टू एट्टी टू पे, उससे तो नीचे ही बंद हुआ है, बट ये है कि हाँ आज बहुत, बहुत बड़ा मूव देखने को नहीं मिला कोई सी भी साइड में। स्टॉक ऊपर में अगर हाई भी अगर आज देखा जाए तो कितने का था, टू नाइन्टी रुपीज़ का आसपास का, two ninety point eight five का, और जो लो था वो टू सिक्सटी एट का था। तो कोई बहुत बड़ा आपको आज मूवमेंट देखने को नहीं मिला है दोनों साइड के अंदर। और ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो आज वॉल्यूम बढ़िया हुई दोनों एक्सचेंजेस पे। बाकी यहाँ से मुझे देखना है कि आज क्या कोई फंड ने बाइंग करी है, बिकॉज जिस तरीके से क्यू आई बीज़ ने पैसा लगाया था, एक अच्छा खासा डेढ़ सौ गुना इस IPO को सब्सक्राइब किया था क्यू आई बीज़ के द्वारा, तो क्या कोई फंड इसके अंदर बाइंग करने के लिए आया है, ये देखना भी काफ़ी दिलचस्प बात होगी। बट ओवरऑल यहाँ से मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा बेहतर यही रहेगा कि कंपनी के अंदर आपका निवेश थोड़ा सा अगर लंबी अवधि का है, बिकॉज अगर आपने पैसा किस तरीके से लगाया वो आपको पता है। बिकॉज मेजरली मुझे ये लगता है कि जिन लोगों ने भी लिस्टिंग गेन के लिए लगाया था उन लोगों ने तो अपना प्रॉफिट बुक कर लिया, नहीं भी किया है तो हो सकता है कि आपको एक दो दिन और मौका मिले प्रॉफिट बुक करने का, उसके बाद थोड़ा बहुत स्टॉक के अंदर आपको प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिले तो डेफिनेटली गिरावट की संभावना है। लेकिन ये जिस तरीके से आज मुझे लगता है कि होल्ड भी किया है, क्योंकि बाज़ार ऐसा नहीं है कि आज बढ़िया था, बल्कि बाज़ार तो लगातार टूट ही रहा था। लेकिन क्योंकि देखिए IPO लिस्ट होता है तो मैं हमेशा मानता हूँ कि वॉल्यूम ज़्यादा रहती है, एक्टिविटी ज़्यादा रहती है, तो यही देखना है कि कल किस तरीके की एक्टिविटी देखने को मिलती है, क्या तीन सौ रुपये का लेवल ये टच कर सकता है। अब देखिए एक्सपेक्टेशंस की बात नहीं है, लेकिन तीन सौ रुपये का लेवल टच करना बहुत आसान नहीं है। आज की अगर सिर्फ वॉल्यूम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम तो काफ़ी बढ़िया हुई है, ऑलमोस्ट दो करोड़ छः लाख शेयर्स आपको एक दिन में आज ट्रेड होते हुए देखने को मिले, जो अपने आप में काफ़ी शानदार है, बहुत अच्छे वॉल्यूम है। बट दो जो बात है वो यही है कि अभी भी देखिए सेलिंग के ऑर्डर्स जो है वो बचे हुए हैं, almost fifty one thousand one hundred twenty two orders आज बंद होते होते स्टॉक में लगे हुए हैं, मतलब बेसिकली इस पे बंद हुआ है। सो, बताने वाली बात यही है कि हाँ थोड़ी बहुत अभी आपको प्रॉफिट टेकिंग चलती हुई देखने को मिल सकती है। मुझे ये देखना है कि क्या वापस से टू सिक्सटी एट रुपये के नीचे कल जा सकता है। कल का दिन देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि कल देखिए मूव जो आएगा वो साइड आएगा, या तो बहुत अच्छी तेज़ी दिखा देगा या तो वापस से थोड़ा बहुत नीचे आ, आने की पूरी कोशिश करेगा। मुझे दे, देखना यही है। तीन सौ रुपये का लेवल हो सकता है कि उससे पहले एक दो बार स्टॉक ऊपर नीचे करे, बट वेट एंड वॉच करना ज़्यादा बढ़िया है। क्या फ्रेश बाइंग करनी चाहिए? देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपल सादी बात है, जस्ट मेरा व्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मुझे ये लगता है कि अभी वेट एंड वॉच किया जा सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। रीज़न सिंपल है मेरा, क्योंकि मुझे लगता है कि नंबर्स मेरे लिए हमेशा मैटर करते हैं। मैं हमेशा देखिए एक ही सलाह रहती है आई पी ओज़ के अंदर मेरी कि नंबर्स आने दीजिए एक क्वार्टर के, कम से कम आपको पता चले कि हाँ कंपनी का किस तरीके का परफॉर्मेंस है, राइट। तो उसके बाद कंपनी को मेरे हिसाब से आ, समझना ज़्यादा बेहतर रहता है। तो यही मुझे लगता है। बाकी कल अगर मेरे को देखना यही है कि हाँ क्या कल ये टू सिक्सटी एट रुपये के नीचे जाएगा या फिर two nine two ninety one rupees का लेवल टच कर पाएगा, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कल। देखते हैं कल किस तरीके की यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिलता है। इस वीडियो में इतना ही था। आपका क्या व्यू है मुझे ये बताइए कमेंट सेक्शन में। Thank you friends for watching this video.